दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने laptop या pc से कैसे wifi का password देख सकते हैं। और अगर आप बिना password के wifi connect करना चाहते हो तो वीडियो का लिंक discription में है, जल्दी से जाके देख सकते हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने wifi का password कैसे देख पाओगे। बाज़ दफ़ा होता है कि हम wifi का password लगाकर भूल जाते हैं और जब कोई हमसे wifi का password पूछता है तो हम बता नहीं पाते और सामने वाला ये सोचता है कि हम wifi का password बताना नहीं चाहते। तो इसलिए आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कुछ ऐसे तरीके जिससे आप अपने laptop या pc से wifi का password देख पाओगे। और अगर आपको भी ये सब कुछ जानना है तो आपको मेरी ये वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखनी होगी, वो भी बिना स्किप किए। और अगर आप स्किप कर दोगे तो आप इन सब चीज़ों को मिस कर दोगे, तो इसलिए वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। और शुरू करने से पहले हेलो दोस्तों, मैं हूं सलमान और Technology Gyan Salman में आपका हमेशा की तरह स्वागत है।
दोस्तों सबसे पहले आपने सर्च पे क्लिक करना है, यहाँ पे आपने टाइप करना है command. दोस्तों आपने command लाइन ओपन कर लेनी है और यहाँ पे आपने टाइप करना है net S H space V LAN space show space profile. तो दोस्तों जैसे ही आप एंटर करोगे तो आपके सामने जितनी भी यूज़र प्रोफाइल्स होंगी आपके सामने show हो जाएंगी। आपने जिस भी प्रोफाइल का password देखना है भूल चुके हो तो आपने नीचे command टाइप करनी है net S H space V LAN space show space profile space name. Name के आगे आपने स्पेस डालनी है, स्पेस के बाद आपने इक्वल डालना है और आपने डबल कोटेशन डालनी है। इसके बाद आपने जो भी प्रोफाइल का password देखना चाहते हो, मैं Technology Gyan Salman का देखना चाहता हूँ, टाइप करूँगा, उसके बाद कोटेशन को क्लोज़ कर देता हूँ, फिर आपने स्पेस देनी है, फिर आपने यहाँ पे की टाइप करना है, इक्वल का साइन डालना है और क्लीन कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपने फाइंड स्पेस और डबल कोटेशन की टाइप करना है और स्पेस और यहाँ पे आपने कंटेंट और डबल कोटेशन क्लोज कर देनी है। दोस्तों जैसे ही आप इंटर करोगे तो आपके सामने उस प्रोफाइल का password show हो जाएगा। तो इसके बाद दोस्तों सेकंड मेथड, दोस्तों सबसे पहले आपने wifi पे राइट क्लिक करना है, वहाँ पे आपने network एंड इंटरनेट setting में क्लिक करना है।
दोस्तों, आपने एडवांस network setting पे क्लिक करना है। इसके बाद आपने थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना है पेज को और आपने नीचे related setting more network adapter options के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करोगे तो आपके सामने network कनेक्शंस का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो दोस्तों, यहाँ से आप wifi के ऊपर राइट क्लिक करोगे और स्टेटस पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप wifi स्टेटस को ओपन करोगे तो आपके सामने एक विंडो ओपन हो जाएगी। यहाँ से आपने wireless प्रॉपर्टीज़ पे क्लिक करना है। दोस्तों, जैसे ही आपके सामने wireless प्रॉपर्टीज़ ओपन हो जाएंगी तो आपने सिक्योरिटी सेकंड ऑप्शन सिक्योरिटी पे क्लिक करना है और इसके बाद दोस्तों आपने जो आपके सामने show करैक्टर्स का होगा उसको उसके ऊपर आपने क्लिक करना है तो वो चेक बॉक्स हो जाएगा और जैसे ही आप उसको show करैक्टर्स करोगे तो आपके सामने जो आपके wifi कनेक्ट होगा उसका password आपके सामने show हो जाएगा। तो दोस्तों, इस तरह से अगर आपका wifi का password आप भूल जाते हो तो आप इस तरह से अपने wifi के password को आप देख सकते हो।